मेरे प्यारे देश भास क्यों? आजादी के 75 साल पूरे होने के अउसर पर हम सभी पूरे उत्सा से अमरित महोत्सों मना रहे हैं। अमरित महोत्सों के दोरान देश में करीब करीब दो लाग कारकमों का आयोजन किया गया है। ये कारकम एक से बढ़कर एक रंगों से सजे थे, विविदता से भरे थे। इन आयोजनों की एक खुबसूरती ये भी रही, इन में रिकार्ड संख्या में युवाओं ने हिस्सा लिया। इस दोरान हमारे युवाओं को देश की महान विवितियों के बारे में बहुत कुछ जानने को मिला। पहले कुछ महिनों की बात करें, तो जन भागीदारी से जुड़े कई दिल्चस्प कारकम देखने को मिले। ऐसा ये कारकम था दिव्यांग लेखकों के लिए। राइटर मिट का आयोजन इसमें रिकॉर्ड संख्या में लोगों की सहभागीता देखी गई। वहीं आन्द प्रदेश के तिरुपती में राष्ट्रियस संस्कृत संबेलन का आयोजन हुआ। हम सभी जानते हैं कि हमारे इतिहास में कीलों का, फोर्ट्स का कितना महत्व रहा है। इसी को दर्साने वाली एक केम्पेंग, कीले और कहानिया, यानि फोर्ट्स से जुड़ी कहानिया भी लोगों को खुब पसंद आई। साथियों, आज जब देश में चारों तरप अमरित महत्व की गुंज है, पंदरा अगस्त पासी हैं, तो देश में एक और बड़े अभ्यान की शुरुआत होने जा रही है। शहीद वीर विरांगनाओं को सनमान देने के लिए मेरी माटी मेरा देश अभ्यान शुरू होगा। इसके तहट देश भर में हमारे अमर बलिदानियों की स्मृति में अनेक कारकम आयुजित होंगे। इन विभूतियों के स्मृति में देश की लाखो ग्राम पंचायतों में विशेश सिलाल एक भी स्थापित किये जाएंगे। इस अभ्यान के तहट देश भर में अमरित कलस यात्रा भी निकाली जाएगी। देश के गाउं गाउं से कौने कौने से पचतर सो कलसों में मिट्टी लेकर ये अमरित कलस यात्रा देश की राजधानी दिल्ली पहुँचेगी। ये यात्रा अपने साथ देश की अलग-अलग हिस्सों से पाउधे लेकर भी आएगी। पचतर सो कलस में आई माटी और पाउधों से मिलाकर फिर नेशनल बौर मेमोलेर के समीप अमरित वाटिका का अंद्रिमान किया जाएगा। ये अमरित वाटिका एक भारत स्वेष्ट भारत का भी बहुती भव्य प्रतिक बनेगी। मैंने पिछले साल लाल के लिए से अगले पचीस वर्षों के अमरित काल के लिए पंच प्राण की बात की थी। मेरी माटी मेरा देश अभ्यान मैं हिस्सा लेकर हम इन पंच प्राणों को पुरा करने की सपत मिलेंगे। आप सभी देश की पवित्र मिट्टी को हाथ में लेकर शपत लेते हुए अपनी सेलफी को you are.gov.in पर जरूर अप्लोड करें। पिछले वर स्वतंतरता दिवस के अवसर पर हर घर तिरंगा भ्यान के लिए जज़ापुरा देश एक साथ आया था। वैसे ही हमें इस बार भी फिल से हर घर तिरंगा फैराना है और इस परंप्रा को लगातार आगे बढ़ाना है। इन प्रयासों से हमें अपने कर्तवियों का बोध होगा, देश की आजादी के लिए दिये गए असंख्य बलिदानों का बोध होगा, आजादी के मुल्य का एसास होगा। इसलिए हर देश वासी को इन प्रयासों से जुरूर जुड़ना चाहिए।